सबस्कारब करें अपने येटीब चैनल लानामोट मेडिसिन को और बैल एकन दबाएं लेटेस नोटिफिक्शन पाने के लिए स्वागते दोस्त तक बाप फिर सही आपके अपने एडिप चैनल आणाबोट मेडिसिन में जहां आप आते दवाइयों के बारे में संफोन जानकाई और हम जानेंगे अटेनल लोल दाता प्रोपरन लोल दोनों में क्या संबन्ध है और किस विमारी में यह दोनों काम आते हैं तो यह सवी बात है इस वीडियो हम जाने के खिलिए वीडियो को पूरा देखे जिससे समपूर्ण जानकारी आपको अटेनल लोल टेब्लेट के हेलो फ्रेंड्स नमस्तों दोस्तों अटेनल लोल एक काडियो सेलेक्टिव बीटावन ब्लोकर है जो की एडिनर्जिक प्रोपर्टी भी रखता है और यह सी एनेस ताथा एनेस सेंट्रल नर्वास सिस्टम दोनों पर ही कारी करता है अटेनल लोल आपको कॉमिनेशन साल्ट में तता सिंगल साल्ट दोनों मिल जाएगा और जब आप इसको कॉमिनेशन साल्ट में देखते हैं तो एमलोडी पीन के साथ में ज्यादा तरीका कॉमिनेशन मिलता है इस वीडियो में हम एक्टेनल लोल से बढ़ गया हो मतलब 120 अपन 80 से बढ़ कर जादा हो गया हो तो उस पीशन में दर्द या को ही जव्यक्ति को एंजइना की दिक्कत ओर चाहिए और यह चाहट घ्रृट का दर्बड का है वह प्रोपर नहीं रहता साथ ही oxygen की supply प्रोपर नहीं रहती तो उस समय यह चेस्ट में होने लगता है और यह जो पेन है आपको लेफ्ट हैंड में यह चेस्ट में रहेगा तो इस समय अगर डॉक्टरों दिखाते हैं तो आपको अठनल और टेबलेट प्रेस्काइब की जाती साथ यह अगर एंजाइना का जो treatment है प्रोपर समय पर नहीं लिया जाए इसका इलाज नहीं करवाया जाए तो आने वाले कुछ दिनों में यह heart attack का रूप ले लेती है तो यदि आपको एंजाइना की प्रोब्लम है तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिलके इसका इलाज ल मोलते हैं इसमें वियाखी ही यह तो नॉर्मल से कम हो जाए यह नॉर्मल से ज़्यादा हो जाएगी अगर नॉर्मल हाट्बीट की बात की जाए तो 72 बीट्स पर मिनित होती है इससे कम जादा होने पर यह अटनल टेप्डेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है और इसके आप में से कई अगों को पता होगा एक दवा आती है जिसका नाम प्रोपनलोल है जो माइग्रेन हैडेक में या कुछी दूसरे प्रका के सिर्दत में दी जाती है अगर इसके क्लासिफिकेशन की बात की जाए तो यह नोन सेलेक्टिव बीटा ब्लोकर है और अगर दूसरे भींड करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है और हो सकता है दोस्तों इन सबी दूसरे करने के सब्सक्ति बाद लेदेन के जांवेलेबल है जैसा आप सब्सक्त है म resonates मिल illaterals कि और इसके इसके जाت है चैनल ब्रांड रांड ने टेबलेट है नो प्रहें चैनल है तर रु टेबलेट बीटा कार्डड टेबलेट यह कुछ इसके पुपूलर में ब्रांट बते हैं जो ज्यादा तर मिल जाती आपको कहीं पर भी और हो सकता है इसके अलग अलग अपको मार्केटियों मिल जाता है दोस्तों अब बढ़ते हैं इसकी दूज की तरफ कितनी मात्रा में होती है बीमारी की टाइब के एवर्डिंग उसकी डोज रहती है साथ ही पेसेंट की एज और वेट की रहती है जो हाइपर टेंशन के लिए एडल्ट की जो डोज है मौ आपको बता दू शुरुवाती में 25 मिलेगाम की अटेनलोल टेबलेट मरीज को दी जाती है और एक से कंट्रोल नहीं होता है तो 50 मिलेगाम या 100 मिलेगाम उसको पर डेखी देकर उसे मेंटेंट थेरेपी ग्रूप में रखा जाता है और साथ हाई ब्लेट प्रेसर में 100 मिलेगाम प्रती दिन से ज्यादा नहीं दी जाती है और कई सारी हाट रिलेटेड प्रोड्म है जिसमें दिन एक टेविर दी जाएगी लेकिन दोस्तों मिलेगाम प्रती दिन इसकी डोज दी जाती हाईर दोस में दिया जाता है दोस्तों जो एटनलोल है वो complete treatment नहीं है किसी बिमारी का इसके साथ कई दूसरी दवयां भी दी जाती है और इसके साथ मैं कई बार आवज सकता होने पर डॉक्टर प्रोपर डाइट और रेगुलर एकसेज का भी आपको करते हैं और यदि कोई बच्चा है मतलब कोई प्रेसेंट है जिसकी ओम्र अठारा वर्स से कम है तो उसे अटनलोल दवा नहीं दी जाएगी साथ प्रेग्नेंट होमन है उसे नहीं दी जाएगी दवा को आप रेगुलर लेते रहें हो सकता है आपको लाइफ टाइम भी लेना पड़े जब तक आपका डॉक्टर मनानी करें दवा लेने के लिए आप इस टेबलेट को नहीं रोके और जब इसको रोकना तो सड़नली नहीं रोके अपने डॉक्टर के एडवाईज की दोस्तों अब वीडियो के लाश में जान लेते हैं इसके साइड इफिक के बारे में बहुत ही अच्छी दवाई है आइपरटेंशन के लिए एंजाइन का के लिए माइगरेन के लिए लेकिन फिर भी इसके कई सारे साइड इफिक्ट देखे गए हैं जिसमें व्यक्ति को दूंदला दिखाई दे सकता है हाथ पाउं उसके ठंडे हो सकते हैं कंफूजन के स्तती होना थकान रहना कमजोरी रहना साती बहुत ज़्यादा पसीन आना स्वास लेने में उसको दिक्कत होना और कई बार सोय रहने पर जब खड़े होते हैं तो उस समय सीर चक्राना या लाइट हेडेक होना ये कुछ समय इसके साइड इफेक्ट में देखे अधी उमीद करता हूँ आपके लिए बहुत ही हल्पल रहे होगी और नई जानकारी आपको इससे मिली होगी और यदि वीडियो आपको पसंद आया तो जोरू इसको लाइक करें और जादे जादे इसको सेर करें जो किशी और की बीए काम आ सकें और विल तक आपने अपने अचिव चैनल लाइन अपको अच्चिंग तानकार रही होगी और अचिए प्रट्ट्ट्म नाचिंग जो कि अळिए भाट अटानकारी और दूपल टूष्यक्टाइंच अचिवड दियुक्ताइक मूरी बाटनकारी आपको और जो को भाटनकारी आति आतिए कहते हैं यु